5 काम गिनवा दीजिए जो आपने राज्य के लिए किए। आपने अपने 5 काम गिनवा दीजिए।
सारे काम महत्वपूर्ण हैं, हम लिस्ट भेज दूंगा उनके पास।
खंडूरी जी ने एक सपना देखा था लोकायुक्त का, वो सपना आपने 500 फैसले लिए लेकिन वो सपना पूरा क्यों नहीं कर? लोकायुक्त को लेकर आपका स्टैंड क्या है? खंडूरी जी का सपना पूरा करेंगे आप? जो कांग्रेस फिर वही बीजेपी, जो बीजेपी वही, आपकी आधी कैबिनेट वही पूर्व कांग्रेसी। आपने आयोग गठन किया लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया, क्यों? बतौर मुख्यमंत्री कोई एक ऐसा काम जिस पे ना करने का भी अफसोस हो आपको? गैरसैंण को लेकर आपका क्या निर्णय है? कमिश्नरी आपने कैंसिल कर दी तो फिर विकास कैसे होगा वहाँ? अधिकारी बैठते हैं क्या वहाँ? क्या आप इस मंच के माध्यम से ये आश्वासन दे सकते हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा, इतने लोगों को रोजगार के नजरिए से मैं सरकारी नौकरी दूंगा? विजय बहुगुणा जी पर आरोप ये लगाया गया कि उन्होंने सितारगंज में अपने बेटे को जितवाने के लिए प्रीतम जी से मुलाकात की, फ़ोन किया और डमी कैंडिडेट। हरक सिंह रावत को क्यों नहीं रोक पाए आप? अच्छा, हरीश रावत कैसे नेता लगते हैं आप? पार्टी के भीतर अब एक मुश्किल ये भी है कि आपके अपने ही नाराज़ हो गए, उनको कैसे मनाएंगे?
नहीं, कोई नाराज नहीं है।
बहुत लंबी फेहरिस्त है, 14 सीटों पर बागी हैं। देसराज कर्णवाल वो भी नाराज़ हैं, वो कह रहे हैं कि आपने आश्वासन दिया था और आपकी वजह से मेरी पत्नी ने सरकारी नौकरी छोड़ दी और मुझे टिकट भी नहीं दिया, ना मेरी पत्नी को टिकट दिया। उसी पैनल के आधार पर किशोर उपाध्याय जी को टिकट मिल जाता है, जबकि उनका नाम सर्वे में भी नहीं था। एकाएक वो आए रातों रात, आपने टिकट दे दिया उनको। अगर आपका कोई टिकट काट देता तो?
तिलक भाई धन्यवाद।